गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग? daily current affairs को हम लोग रिज्यूम करेंगे। जैसे जैसे हम लोग डेली का करंट अफेयर करेंगे, साथ ही साथ उसका स्टैटिक पार्ट भी रिलेट करते जाएंगे UPPSC के डिमांड के हिसाब से। मतलब कि अगर मैं पहला टॉपिक आज आपको इंटरनेशनल योगा डे के बारे में पढ़ाऊंगा तो ज़रूरी है कि आर्ट एंड कल्चर में जो आपको योगा का पोर्शन जानना है वो भी मैं आपको साथ ही साथ बताता चलूँ, ताकि आपकी पूरी प्रिपरेशन करंट अफेयर के बहाने होती रहे। तो चलिए, न्यूज़ में क्यों है इंटरनेशनल योगा डे था इसलिए था। ये कल था इंटरनेशनल योगा डे, है ना, ट्वेंटी फर्स्ट जून को। हर साल ट्वेंटी फर्स्ट जून को इंटरनेशनल योगा डे मनाया जा रहा है, लेकिन कब से मनाया जा रहा है वो जानना जरूरी है। देखिए, ये वाला सेवेंथ इंटरनेशनल योगा डे था, इंटरनेशनल डे ऑफ योगा बोलिए तो ये वाला सेवेंथ था। तो क्यों था? क्योंकि इसकी शुरुआत हुई थी 2015 से। तो 15 में हुआ, 16 में हुआ, 17 में हुआ, फिर 18 में हुआ, 19 में हुआ, 20 में हुआ, 21 में हुआ। तो कितने हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। तो ये seventh international day of yoga था और ये सेवेंथ था और 2015 में शुरुआत हुई थी। तो इसके पीछे की क्या स्टोरी है? इसके पीछे ये स्टोरी है कि इंटरनेशनल इसलिए है क्योंकि यूनाइटेड नेशन ने करवाना शुरू किया अपनी तरफ से ये इनिशिएटिव लेके। तो इंडिया ने क्या किया था कि इंडिया ने अपना एक अपील डाला था, कहिए कि पूरे वर्ल्ड में जो है मैसेज फैलाया था कि योगा जो है हर किसी के लिए है, जनरल हेल्थ के लिए, ये किसी रिलीजन से रिलेटेड नहीं है, जस्ट लाइक मेडिटेशन है। तो इसको यूनाइटेड नेशन ने रिकग्नाइज़ किया। और रिकग्नाइज़ कब किया था? देखिए, चूँकि इंटरनेशनल योगा डे फर्स्ट वाला कब आया था? फिफ्टीन से, ट्वेंटी फर्स्ट जून, तो उसके पहले किया होगा था। पहले कब किया था? एलेवेंथ दिसंबर टू थाउजेंड फोर्टीन में किया था, है ना। यूनाइटेड नेशन ने प्रोक्लेम किया था एलेवेंथ दिसंबर टू थाउजेंड फोर्टीन को कि हम अगले साल से, मतलब कि ट्वेंटी फर्स्ट जून टू थाउजेंड फिफ्टीन से इंटरनेशनल योगा डे मनाना शुरू करेंगे। और उसके लिए देखिए रिजोल्यूशन आता है, चूँकि यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली की बात है तो रिजोल्यूशन आएगा, तो रिजोल्यूशन नंबर सिक्सटी नाइन बाई one thirty one था, राइट। तो तभी से टू थाउजेंड फिफ्टीन से चल रहा है। अगर इस बार की बात करें तो हर बार का एक इंटरनेशनल योगा डे वगैरह या कोई भी डे होता है तो उसका एक थीम होता है कि हम किस चीज़ पर फोकस करेंगे। योगा फॉर वेलबींग। अब ये तो क्या है, योगा फॉर वेलबींग तो एक ऐसा थीम है जो कि काफ़ी वेग है। योगा का तो यही हर साल यही थीम हो सकता है, तो इतना स्पेसिफिक नहीं हो सकता। तो खैर सबकी समझ में आए एक, इसलिए जनरल थीम अभी भी रखा गया है। ये एक इवॉल्विंग कॉन्सेप्ट है, जस्ट आपकी आपके सात साल ही हुए हैं। तो टू थाउजेंड ट्वेंटी वन का थीम क्या था? Yoga for wellbeing. Okay, अब योगा है क्या आप नहीं जानते हैं क्या? इंडिया से निकला है, एंशिएंट है, राइट। इसमें फिजिकल, मेंटल और स्पिरिचुअल की भी प्रैक्टिस की बात होती है, क्योंकि योगी लोगों का तो काम ही है, वो यूनाइट करते हैं ब्रह्म और आत्मा को। योगा की बात भी करें अगर, अगर आप हिंदी मीडियम से हैं या नहीं भी हैं, योगा मतलब एडिशन होता है, योग है ना, सब्ट्रैक्शन एडिशन जैसे होते हैं ना हिंदी में, इंग्लिश में वर्ड, तो उसी का जो एडिशन होता है तो वही होता है योग, राइट। तो किसका एडिशन होना, तो संस्कृत वर्ड है योग, और उसका मतलब होता है क्या? टू यूनाइट और टू ज्वाइन। बट क्या नंबर जोड़ने? नहीं।
यूनियन करना है आपके बॉडी की को आपके कॉन्शियसनेस से। वो कॉन्शियसनेस जहाँ पे आप मोक्ष की प्राप्ति करते हो, आपको रियलाइज हो जाता है कि आप ब्रह्म और आत्मा एक ही हैं, उसी का पार्ट हो, इसी को योगा बोलते हैं ना। तो ये आपका यूनिवर्सल अपील जो था इंडिया का वो रिकॉग्नाइज हो गया था, sixty nine by one thirty one आ गया है ना। और इंटरनेशनल योगा डे क्यों मनाया जा रहा है? ताकि सारे के सारे कंट्री में, सारे पब्लिक के बीच में आज जो अशांति फैली हुई है, जो वॉर चल रहा है, सब में लोगों को कामनेस मिले और लोग जो है पीसफुली अपनी लाइफ बिताएं। साथ ही साथ मेंटल हेल्थ, फिजिकल हेल्थ सब कुछ है। फर्स्ट योगा डे सेलिब्रेशन कब हुआ होगा? 2015 में हुआ होगा इंटरनेशनल वाला। तो इंडिया ने उसके लिए स्पेशल एफर्ट लिया था। इंडिया ने बोला कि चलो कुछ रिकॉर्ड बनाते हैं। जैसे आप जो है कभी कभी पीटी में क्या कोशिश करते हो कि सब कुछ पढ़ेंगे और कितना रिकॉर्ड बनाएंगे, 160 प्लस मार्क्स लेकर आएंगे, आपको लगता है कि इससे कोई आपको अवार्ड मिलेगा। तो उसी तरह इंडिया ने बोला कि हम भी जो है रिकॉर्ड बनाएंगे। तो 2015 में मोदी जी की मदद से राजपथ में नई दिल्ली में रिकॉर्ड क्रिएट किया गया। दो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड क्रिएट किए गए थे, आपको पता है। It was the first, it was the world's largest yoga session. किसमें कितने लोग थे ये सब आपको जानने की जरूरत नहीं है, लेकिन गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया था, इतना जान लीजिए। और पर्सनैलिटीज, नेशनैलिटीज़ ने भी पार्टिसिपेट किया था, 84 नेशनैलिटीज़ ने वहाँ पे पार्टिसिपेट किया था। तो बताइए रिकॉर्ड बन गया। और इधर आपका 160 प्लस वाला रिकॉर्ड बन गया। अगर आप इन सारी चीज़ों को याद करने लगेंगे तो ऐसी गलती मत करिएगा। तो एक यूपीएससी एस्पिरेंट को इसमें क्या एक्सट्रैक्ट करना चाहिए? यूपीएससी एस्पिरेंट वही एक्सट्रैक्ट करेगा जो समझेगा, जानेगा कि आर्ट एंड कल्चर के लिए ये कैसे इंपॉर्टेंट है। देखिए योगा जो है ना, यूनेस्को की एक लिस्ट होती है और उसमें योगा को जगह मिली हुई है। तो आप साथ ही साथ ये भी जान लें कि यूनेस्को के उस लिस्ट का नाम क्या है, उसमें और कौन-कौन से प्रैक्टिसेस रिकॉग्नाइज्ड हैं योगा के अलावा। तो अगर मैं अगर बुक खोल के दिखाऊंगा नितिन सिंघानिया तो कॉपीराइट आ जाएगा। तो एक काम करते हैं, यूनेस्को की वेबसाइट पे चलते हैं। ये है देखिए यूनेस्को की लिस्ट, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? लिस्ट ऑफ इनटेंजिबल, मतलब इनटेंजिबल मतलब जिसको हम टच नहीं कर सकते, फील कर सकते हैं, कल्चरल हेरिटेज। यूनेस्को के जो साइट्स होते हैं, जो हेरिटेज का आप देख रहे हो, जैसे कि आपका वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स जो होती हैं, वो तो आप टच कर सकते हो, वो टेंजिबल है। What about those things which are spoken from the mouth and just felt, जिसको आप टच नहीं कर सकते या देख सकते हैं बस टच नहीं कर सकते, तो वो होते हैं इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज। यूनेस्को के रिप्रेजेंटेटिव लिस्ट होते हैं, एक रिप्रेजेंट करते हैं आपके कुछ कल्चरल प्रैक्टिस को या फिर किसी register of good safeguarding practices को भी करते हैं। लेकिन हमारे इंडिया में अगर बात करें तो 13 जो एलिमेंट्स है यूनेस्को के रिप्रेजेंटेटिव लिस्ट में, उसको मैंने यहाँ पे फिल्टर आउट किया हुआ है। और हम सबसे पहले क्या रिकॉग्नाइज हुआ था वहाँ से चलेंगे। तो ये कहानी शुरू हुई थी 2008 में। 2008 में क्या हुआ था, तीन हमारे इंडिया के कल्चरल हेरिटेज को representative list of intangible cultural heritage of humanity UNESCO के लिस्ट में डाला गया। एक था कुटियट्टम। कुटियट्टम क्या है आपको पता है? एक संस्कृत थिएटर है, मतलब ड्रामा का फॉर्म है संस्कृत का, डांस ड्रामा दोनों होता है। और आपको जानकर ताजुब होगा कि संस्कृत का थिएटर है, लेकिन कहाँ से बिलोंग करता है? केरला से।
राइट। दूसरा Ramlila, the traditional performance of the Ramayana, जो रामलीला जो होती है, जो आपका ड्रामा होता है, उसको भी रिकॉग्नाइज किया गया है। ट्रेडिशन ऑफ वैदिक चांटिंग, अगर आप वैदिक चांटिंग कर रहे हैं आप, है ना, उसको भी रिकॉग्नाइज किया गया। ये तीन पहले लिस्ट में आ गए थे 2008 में। 2009 में क्या है, representative list of the intangible cultural heritage of humanity में रम्मान एक रिलीजियस फेस्टिवल है और साथ ही साथ एक थिएटर है ये। और ये रम्मान कहाँ होता है, गढ़वाल हिमालय जो होते हैं वहाँ पे होता है। फाइन, 2008 2009 हो गए, यहाँ तक चार बन गए थे। उसके बाद 2010 में तीन और चीज़ें डाली गई। छऊ डांस, ये जो आपके, आपके झारखंड, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल के बॉर्डर पे होता है तीनों स्टेट में छऊ डांस एक मार्शल आर्ट का डांस का फॉर्म है। कालबेलिया फोक सॉन्ग राजस्थान का जो है, कालबेलिया जो मटका वटका रखते हैं ढेर सारा सिर पे काले कपड़े पहन के, कालबेलिया जिसमें सांप का मूवमेंट किया जाता है, इसको भी 2010 में डाला गया। और मुड़िएट्टू, ये एक केरल का ही डांस और ड्रामा थिएटर का फॉर्म है, रिचुअल है, मुड़ियट्टू, है ना, इसको भी रिकॉग्नाइज कर लिया गया था 2010 में। तो अभी तक कितने हो गए, तीन एक चार पाँच छः सात। देखिए 2012 में फिर जो है दो साल बाद क्या होता है, तो पहले वैदिक चांटिंग आ गए थे, अब बुद्धिस्ट चांटिंग आ गई। कई लोग करते हैं ना, खास करके लद्दाख की लोकेशन का जो बुद्धिस्ट चैंटिंग है उसको इंक्लूड कर दिया गया। और साथ ही साथ अगर कोई सैक्रेड बुद्धिस्ट टेक्स्ट को पढ़ेंगे ट्रांस हिमालयन लद्दाख रीजन में, तो वो भी जो है इसी में बुद्धिस्ट चैंटिंग में इंक्लूड होगा, जम्मू कश्मीर लद्दाख वगैरह में जो किया जाता है। तो ये हो गए अभी तक आपके आठ हो गए। आगे कौन कौन से आए हैं देखिए, 2013 में किसको डाला गया, संकीर्तन। संकीर्तन जो मैंने आपको मणिपुर की क्लास में अभी अभी मैपिंग की क्लास में पढ़ाया, आपको पता है ना मैपिंग की क्लास चल रही है IAS Corridor की इलेवन रुपीज़ की, जिसमें लगभग हंड्रेड आवर्स की पढ़ाई और सारे स्टेट बाई स्टेट पूरा एकदम मस्त वाला PDF बना हुआ आप देख सकते हैं चैनल के कम्युनिटी में। इलेवन रुपीज़ का है संकीर्तन, उसमें <laughs> 99.9% डिस्काउंट है। संकीर्तन जो है ritual singing, drumming and dancing of Manipur, white कपड़े पहनते हैं, ढोल वोल बजा के जो है यहाँ पे डांसिंग ड्रमिंग सब कुछ होती है, संकीर्तन बोला जाता है ये। ये मणिपुर का डांस है और कहें कि फोक म्यूजिक सब कुछ है, तो ये मंदिर के अराउंड कराया जाता है। संकीर्तन जो है उसको 2013 में रिकॉग्नाइज कर लिया गया। फिर 2014 में क्या होता है, ये पंजाब का एक एरिया है जंडियाला गुरु, है ना, वहाँ पे ब्रास और कॉपर के क्राफ्ट और यूटेंसिल बनाने का बहुत पहले से चल रहा है एक आर्ट, है ना। वहाँ पे कम्युनिटी है थट्ठे थराज, थट्ठे तराज बोलेंगे शायद, जंडियाला गुरु पंजाब राज आपके गुज पंजाब में वो एक ट्रेडिशनल ब्रास एंड कॉपर का क्राफ्ट मेकिंग टेक्निक है, यूटेंसिल वगैरह बनाने का, फटफट बना डालते हैं, इसको भी रिकॉग्नाइज कर लिया गया। फिर आपका यहीं पे आता है एक्शन में योगा, लेकिन योगा अकेले नहीं आया था। 2016 में योगा को रिकॉग्नाइज किया गया। देखिए आपके यूएन ने तो इसको डिक्लेयर कर दिया था 2015 में इंटरनेशनल डे ऑफ योगा, 2014 में इनफैक्ट, और 2015 से शुरू हो गया। उसके बाद यूनेस्को भी एक्शन में आती है और 2015 में इसको रिकॉग्नाइज करती है।
Intangible representative list of intangible cultural heritage of humanity में योगा रिकॉग्नाइज हुआ 2016 में। योगा के साथ साथ नौरोज हुआ, जो पर्शियन कल्चर से चला आ रहा था, नौरोज भी रिकॉग्नाइज हुआ। और ये बस इंडिया में रिकॉग्नाइज नहीं हुआ नौरोज। नौरोज चूँकि ऐसी जगह है जो ऐसी चीज़ है जो कई जगह मुस्लिम कम्युनिटी में चल रही है, तो इसके वेरिएंट देखिए, नौरोज, नौरूज, नौरूज, जितने भी इसके वर्ड के वेरिएंट हो गए सारे रिकॉग्नाइज हो गए। और बस एक कंट्री में नहीं देख रहे हैं, Afghanistan, Azerbaijan, India, Iran, right, Kazakhstan, Iraq, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Pakistan, Tajikistan, Turkmenistan, Turkey, इन सारे जगहों में ये रिकॉग्नाइज हुआ। अगर योगा की बात करें तो वो इंडिया में रिकॉग्नाइज हुआ, राइट। फाइनली कुंभ मेला में देखा गया है कि ये भी एक ऐसी चीज़ है जिसको टच नहीं कर सकते, लेकिन उसका कल्चरल हेरिटेज बहुत है। तो 2017 में कुंभ मेला को भी representative list of intangible cultural heritage में डाल दिया गया इंडिया से। ऐसे करके टोटल आपके 13 हो गए। इसके साथ ये भी जाने कि इंडियन जो फिलॉसफी है उसका भी एक टाइप है योगा, ये एक फिलॉसफी का टाइप है। और क्या है इसका कॉन्सेप्ट? कॉन्सेप्ट ये है कि योगा जो कि काइंड ऑफ एक मेडिटेशन ही है, अगर वो करें तो हमारा यूनियन हो सकता है स्पिरिचुअल। और उससे क्या होगा, पुरुष जो है, पुरुष एक एलिमेंट है, वो प्रकृति से रिलीज हो जाएगा और इंडिपेंडेंट हो जाएगा, और वहीं पे जो है उसको क्या प्राप्ति हो जाएगी, मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी। तो Purusha will get release from prakriti if yoga is done properly, and then you will achieve the salvation, that is moksha. अच्छा, योगा की ओरिजिन कहाँ है? पतंजलि जो थे योग गुरु, उनके सूत्रों से है। पतंजलि के सूत्र को क्या बोलते हैं हम लोग? योग सूत्र, फॉर्मूला, ओके, योग सूत्र। और पतंजलि को कब का माना जाता है? सेकेंड सेंचुरी बीसी का माना जाता है। चूँकि UPPSC में एक बार डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया था, इसलिए मुझे यहाँ पे आपको बताना है एट लिम्स ऑफ योगा के बारे में, मतलब योगा के एट पार्ट्स। तो एट पार्ट्स होंगे तो अष्ट बोलते हैं हिंदी में, तो अष्ट अंग, ऑर्गन्स और लिम्स। अष्टांग योगा क्या होता है? देखिए पतंजलि के सूत्रों के हिसाब से, पतंजलि के योग सूत्र के हिसाब से उन्होंने योग को क्लासीफाई किया था। और एट लिम्स के नाम क्या दिए, देखिए यहाँ पे लिस्टेड है, राइट। इसकी डिटेलिंग में नहीं जाऊंगा। यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारण, ध्यान और समाधि। लास्ट में जो है समाधि हो जाएगी। अगर यम की बात करें तो क्या करना पहले वाले में? अहिंसा, राइट, नॉन वायलेंस, सत्य, ट्रुथ, अस्तेय मतलब किसी की चोरी ना करे, नॉन स्टीलिंग, ब्रह्मचर्य, चैस्टिटी है ना, जो आ, मतलब आ, बेफजूल की सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में ना इन्वॉल्व हो, अपरिग्रह है ना, मतलब कुछ मटेरियल है भी तो उससे आसक्ति ना हो, नॉन पॉजिटिवनेस, अपरिग्रह, ये सब यम के हैं, ये सब बेसिक हो गए। अब दूसरा है नियम। नियम मतलब क्या होता है? रूल, रेगुलेशन, लॉ। क्या है करना? शौच। शौच मतलब आपको जो क्लीनलीनेस मेंटेन करनी होती है, स्पीच की भी, बॉडी की भी, बॉडी की भी और प्योरिटी सारी। संतोष, राइट, कंटेंटमेंट कि हाँ हम इतने में खुश हैं। तपस, परसिस्टेंस, परसेवरेंस जो आपको देनी है UPPSC के लिए, तपस्या वाला, सेल्फ डिसिप्लिन। दूसरे, और देखिए चौथा क्या है? स्वाध्याय, स्टडी ऑफ वेदास, आप खुद पढ़िए, अध्याय है ना, स्टडी ऑफ सेल्फ, खुद को पढ़िए, इमोशनल इंटेलिजेंस डेवलप करिए। ये सारे जो है आपके एथिक्स वगैरह में यूज होते हैं, इसलिए एक बार ऐसा क्वेश्चन आ गया था UPPSC में, मेंस में। और ये वाला क्या, पांचवा वाला, ईश्वर प्रणिधान, है ना, मतलब गॉड के बारे में सोचना, कंटेम्पलेशन ऑफ ईश्वरा। थर्ड वाला आता है आसन, तो आसन तो आप समझते ही हो। प्राणायाम, प्राणायाम वही है बिल्कुल जो आपके बाबा रामदेव कराते हैं, सांसों पे कंट्रोल करना वगैरह। उसके बाद प्रत्याहार, इसका मतलब होता है अपने बारे में अवेयरनेस होना, खुद के बारे में। इसका मतलब यह है कि जो बाहर चीज़ें हो रही है ना, उससे आपको फ़र्क ना पड़े, रिट्रैक्ट करें आप अपने सेंसरी एक्सपीरियंसेस को एक्सटर्नल ऑब्जेक्ट से। आपको कोई चीज़ बहुत गंदी लग रही है लेकिन आपको वो प्रभावित ना करे, ये ना कि ख़राब चीज़ें देख के आपको उल्टी आने लगे, अच्छी चीज़ें देख के आप खुश होने लगो, इसी को प्रत्याहार बोलते हैं। प्रत्याहार का मीनिंग ही होता है अगेंस्ट, राइट, प्रति, अगेंस्ट, और आहार मतलब ब्रिंग नियर, जो उससे दूर चले जाइए बाहर की चीज़ों से और अपने अंदर चले जाइए, आपको फ़र्क ना पड़े। सोचिए एक सिविल सर्वेंट में प्रत्याहार की कितनी ज़रूरत है, उसको बाहर से चीज़ों का फ़र्क ना पड़े, अगर उसको लग रहा है कि वो सही करे तो सही करे, है ना। उसके बाद कौन सा स्टेज आता है, छठा स्टेज, मैंने आपको सब बता ही दिया, धारण। धारणा है ये, धारणा मतलब concentration, again inward concentration, focus, one pointedness of mind, एक जगह ध्यान करना। क्योंकि धारणा का मतलब ही होता है, जैसे धरना कैसे वर्ड बना है, एक जगह बैठ के लोग नारेबाजी करते हो, धर का मतलब ही होता है टू होल्ड और मेंटेन और कीप। देन सेवेंथ इज ध्यान, ध्यान इज मेडिटेशन, है ना, उसमें भी कंटेम्पलेशन होती है, रिफ्लेक्शन होता है। और जो लास्ट स्टेज है वो पूरे वर्ल्ड के सारी चीज़ों को समझ लेना, वो होता है समाधि। समाधि ऑब्वियसली आपका जो होता है मोक्ष वगैरह की बात होती है, पुटिंग टुगेदर। समाधि का मतलब ये होता है जुड़ जाना, finally combining with the God, union, right, this is the final stage. ये होता है अष्टांग योग। तो एट लिम्स आपको याद हो जाने चाहिए अब। यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि, एट लिम्स ये हैं। इससे ज़्यादा आपको UPPSC के लिए योगा के बारे में कुछ नहीं जानना है, इसके बाहर क्वेश्चन नहीं आना चाहिए। नेक्स्ट न्यूज़ आई है एक डेंटल काउंसिल ऑफ इंडिया के बारे में, तो थोड़ा सा इसके बारे में जान लीजिए। ये न्यूज़ में इसलिए क्योंकि हाई कोर्ट ने जो है एक रिटायर्ड जज को ऑब्जर्वर बनाया है। क्यों, किस चीज़ के लिए? डेंटल काउंसिल ऑफ इंडिया के वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन होना था, उसके लिए ऑब्जर्वर जो बनाना था वो हाई कोर्ट ने एक रिटायर्ड जज को बनाया कि चलिए आप देखिए सही से इलेक्शन हो, वाइस प्रेसिडेंट बने। ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये डेंटल काउंसिल ऑफ इंडिया जो है ना, एक्ट से बना हुआ है, एक स्टैट्यूटरी बॉडी है भाई। और इसके लिए एक्ट जो था पार्लियामेंट का वो था क्या था, डेंटिस्ट एक्ट 1948 का, राइट। इसका काम क्या है? डेंटल एजुकेशन वगैरह को रेगुलेट करना, डेंटिस्ट्री का जो प्रोफेशन है रेगुलेट करना, कि आप जो दांत के डॉक्टर पकड़ पकड़ के मरीजों को जाके दांत ना निकाल लें, उनके बोल के कि दर्द हो रहा है चलो दांत निकाल देते हैं, क्या ही ज़रूरत है, दर्द हो रहा है चलो उसका जो है कैपिंग करा देते हैं, क्या ही ज़रूरत है। तो इन सारी चीज़ों पर रोक लगाना जो है ना डेंटल काउंसिल ऑफ इंडिया का काम है। ज़रूरत पड़े तब करवानी ये चीज़ें, ऐसे नहीं कि फिजूल में करानी है।
The general body of the dental council of India, उसमें सारे जो उनका जो जनरल बॉडी है, जनरल जैसे यूएनजीए होता है ना, यूनाइटेड नेशन का जनरल असेंबली, तो इनकी जो जनरल बॉडी है उसमें कई जो है स्टेट गवर्नमेंट रिप्रेजेंट करते हैं अपने आप को, स्टेट गवर्नमेंट, यूनिवर्सिटीज़ हैं, डेंटल कॉलेजेज हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट वगैरह, बहुत सारी चीज़ें हैं, इसको याद रख, नहीं रखना है। इतना जान लीजिए कि स्टैट्यूटरी बॉडी है, इतना काफ़ी है। नाउ यहाँ पे देखिए कि गवर्नमेंट से जुड़ाव कैसे है। इसकी फाइनेंसिंग जो होती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया करती है ministry of health and family welfare के थ्रू, और वहाँ पे कौन सा department of health, department of health, ministry of health and family welfare, okay. तो ग्रांट इन एड दे के जो है उसको संभालती है। इससे ज़्यादा आपको जानने की यहाँ पे कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। नेक्स्ट न्यूज़ आई है मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ की, और इंडियन एक्सप्रेस ने इस पर एक एक्सप्लेन सेक्शन भी डाला है। पहले तो ये देखिए कि न्यूज़ में क्या है। न्यूज़ में इसलिए है ये क्योंकि यूनाइटेड किंगडम में एक एक्सपेरिमेंट चल रहा था। एक्सपेरिमेंट में ये मोनोक्लोनल एंटीबॉडी न्यूज़ में आया। ये कॉकटेल है। कॉकटेल का मतलब क्या होता है, जैसे ड्रिंक को अलग अलग तरीके से मिक्स करते हैं, तो मिक्स करके आर्टिफिशियली जो है हम लोग जब एंटीबॉडी बनाए वो होता है मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़। कॉकटेल मिला जुला के कैसे बनाया, खैर नाम दिया है रीजन, प्रोबेबली रीजनरेटेड से होगा, आप एक बार रेफर कर लीजिएगा। Regen cov two, it has been found to be life saving treatment for some of the, कुछ जो वहाँ पे सीवियरली अफेक्टेड लोग थे कोविड नाइन्टीन से, उन पे ये जो है काम कर गया है ना। तो यहीं पे जान लीजिए मोनोक्लोनल एंटीबॉडी बॉडीज आर्टिफिशियल होते हैं, नेचुरली बॉडी में जनरेट नहीं होते, लेकिन जस्ट लाइक जो हमारी इम्यून सिस्टम जैसे एक्ट करती है ना, ये भी वैसे ही एक्ट करते हैं, और कई बार ये बहुत यूज़फुल होते हैं। इनको आप चाहे तो एक वायरस को टारगेट करने के लिए बना दें स्पेसिफिकली, या वायरस का कोई पार्ट है उसके लिए बना दें। अगर हम बात करें रेजन कॉव टू की, जो यहाँ पे कॉकटेल जो आपके मोनोक्लोनल एंटीबॉडी की बात हो रही है, तो इसमें क्या है, टू मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ को मिला के बनाया गया है, और ये क्या टारगेट करेगा, पूरे पूरे आपके वायरस को टारगेट नहीं करेगा, उसका जो स्पाइक प्रोटीन होता है जहाँ से इन्फेक्शन होता है, उस स्पाइक प्रोटीन जो सार्स कॉव टू है, जो कोविड नाइन्टीन का वायरस है, उसका जो स्पाइक प्रोटीन है उसको स्पेसिफिकली जाके टारगेट करेगा। आपको तो मज़ा आ जाएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। पहले देखा गया कि कैंसर के ट्रीटमेंट में ये जो मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ हैं, मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ ये कैंसर के ट्रीटमेंट में, इबोला के ट्रीटमेंट में, एचआईवी के ट्रीटमेंट में बहुत यूजफुल रहे हैं। और अब कोविड नाइन्टीन के ट्रीटमेंट में भी एक्सपेरिमेंटल स्टेज में पाया जा रहा है कि जो कई सीवियरली अफेक्टेड कोविड नाइन्टीन पेशेंट थे यूनाइटेड किंगडम, उनकी जान बच गई। तो आप तो बहुत खुश हो जाओगे, नहीं मज़ा आ गया। लेकिन ये सोचिए कि ये आर्टिफिशियल है। आप एक वैक्सीन बनाते हो वायरस वगैरह का यूज़ करके, उसमें कम खर्च लगता है। अब ये आर्टिफिशियल है, इतना इसमें जो है कॉकटेलिंग की जा रही है, एक स्पेसिफिक टारगेट चुना जा रहा है, तो ऑब्वियसली इनको डेवलप करना भी मुश्किल है और एक्सपेंसिव भी है, लंबा टाइम भी लगेगा। तो takes a lot of time, it is expensive, this are its problems, but या ज़रूरत पड़ी तो सब ठीक है।
साथ में ये भी न्यूज़ है कि भाई ट्वेंटी फर्स्ट जून को योगा डे तो था ही, साथ ही साथ समर सॉल्स्टिस भी था, है ना। समर सॉल्स्टिस की पूरी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो ज्योग्राफी का प्लेलिस्ट देख लीजिएगा। बट अभी के लिए जिन लोगों को बेसिक जानना हो ये इतना जान लें कि समर सीजन का लॉन्गेस्ट डे होता है ये। ऑब्वियसली नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की बात हो रही है। समर सोल्स्टिस में होता क्या है, देखिए अर्थ तो अपने जो है एक्सिस पे ऐसे है, राइट, जो कि वही चलती है। समर सोल्स्टिस के दिन क्या होता है कि सनरेज जो आती हैं वो आपका अगर अर्थ ऐसा है तो ये इक्वेटर है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है ऊपर, और ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है, है ना, ये कैंसर है। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है 23.5 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड जो है, ये 23.5 नॉर्थ जो है, ये वाला जो है, इस पर डायरेक्टली सन रे आती है। सॉल्स्टिस का मतलब ही होता है सन स्टैंड्स स्टिल, मतलब सन जो है सीधे सीधे आपके एकदम ऊपर ऊपर आएगी। आप चले आइए ना, आप अगर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर के एरिया में है तो सन रे कभी भी आपके सिर पे सीधे नहीं आएगी, इनफैक्ट दिल्ली में भी नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी? क्योंकि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के आप ऊपर हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर नहीं जाएगा डायरेक्ट सनलाइट सिर के ऊपर। I mean since earth rotates on its axis, northern hemisphere जो है ऑब्वियसली डायरेक्ट सनलाइट जो है मार्च से सितंबर में उसको ज़्यादा मिलता है over the course of the day. तो इसीलिए हम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में मार्च से लेकर सितंबर के बीच में समर का फील करते हैं, है ना। और बाकी टाइम जो है वहाँ पे जब आपके पास विंटर होती है तो वहाँ साउदर्न हेमिस्फीयर में उनका समर होता है। ये वाली जो आप इमेज देख रहे हैं ना, ये ट्वेंटी फर्स्ट जून की है। यहाँ पे देखिए सनरेज एकदम डायरेक्टली आ रही है, है ना, इस एरिया पे। ये यही जो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, इस एरिया पे डायरेक्टली आ रहे हैं। लेकिन ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में हो रहा है, राइट, ऐसे। साउदर्न में जो देखिए विंटर है अभी। चलिए बाकी जो छोटे छोटे न्यूज़ हम लोग कर लेते हैं। पहले जो छोटी वाली न्यूज़ है वो क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के बारे में, उसके बारे में बाद में देख लेंगे। इनकी एक स्कीम है छोटी सी, देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, बस एक बार सुन लीजिए। क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया ने क्या लॉन्च किया? क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया है Indian certification of medical devices, Indian certification of medical devices plus. Plus लगा है या किसी का वर्जन टू है, मतलब वर्जन वन कहीं होगा पहले। हाँ, पहले तो इसका नाम दिया उन्होंने I C M E D one three four eight five plus, ये सब कुछ मत जानिए। Indian certification of medical devices plus, ये जो स्कीम है ये क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया ने लॉन्च की है। तो इसका जो ओरिजिनल स्कीम था वो ऑलरेडी 2016 में लॉन्च हुआ था, उसमें प्लस नहीं लगा हुआ था, प्लस लग गया। इसमें करते क्या है, देखिए पूरा जो वेरिफिकेशन वगैरह है कि जो भी इंडिया में मेडिकल डिवाइसेस यूज़ हो रहे हैं तो उनमें क्वालिटी सही मेंटेन है कि नहीं, उनको यूज़ करना सेफ है कि नहीं, और एफिकेसी, एफिकेसी का मतलब एफिशिएंसी नहीं होता, एफिकेसी का मतलब होता है जैसे कोई दवाई कर रहे हैं आप, तो वो क्या दवाई इफेक्टिव है? एफिशिएंसी तो हो सकता है जान ले लें, एफिकेसी होनी चाहिए, राइट, उसका सही रिजल्ट आना चाहिए। तो आप एफिशिएंट भी रहें और आपकी एफिकेसी भी रहे UPPSC के तैयारी में। तो मेडिकल डिवाइसेस के लिए है ये, है ना, कोई मेडिसिन के लिए नहीं है। इसके लिए क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया ने नया स्कीम लॉन्च किया, प्लस स्कीम। तो शुरुआत से लेके एंड से लेके एंड तक पूरी क्वालिटी एश्योरेंस की इसमें गारंटी रहेगी और साथ ही साथ वो चेक करके यहाँ पे आपको सर्टिफिकेशन भी दिया जाएगा मेडिकल डिवाइसेस को। ये वर्ल्ड का पहला स्कीम है जहाँ पे क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम साथ ही साथ प्रोडक्ट की सर्टिफिकेशन, स्टैंडर्डाइजेशन सारा कुछ जो है रहेगा। किसके अकॉर्डिंग? इंडिया की जो रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स हैं या कोई इंटरनेशनल रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट मान लीजिए वर्ल्ड लेवल की, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे इंटीग्रेटेड रहेंगी, उसी के हिसाब से सर्टिफिकेशन दिया जाएगा। तो मेन जो इंपॉर्टेंट आपको यहाँ पे जानना है कि क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया क्या होती है। देखिए, क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया एक थोड़ी अलग तरीके की बॉडी है, ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है और इसको सेट किया आपके ministry of commerce and industry ने। लेकिन ministry of commerce and industry के अलावा यहाँ पे जो आपकी इंडस्ट्रीज हैं वो भी इन्वॉल्व हैं, ताकि वो भी बताएं कि कैसे कैसे चीज़ों को मेंटेन करना। तो प्राइवेट और गवर्नमेंट की मिली-जुली बॉडी है ये, इसीलिए ऑटोनॉमस बॉडी है। बाकी सेटअप किया ministry of commerce and industry ने। तो कौन-कौन है यहाँ पे? जो भी इंडिया के तीन फेमस जो इंडस्ट्रीज की बॉडीज हैं वो तीनों हैं यहाँ पे। पहला है एसोचम। एसोचम मतलब क्या होता है? Association, associated chambers of commerce and industry of India, सारे बड़े-बड़े businessman. Confederation of Indian industries, उसी तरह की body. Federation of Indian chambers of commerce and industry, उसी तरह की बॉडी। तो ये तीनों हैं और साथ में कौन है? Government of India through ministry of commerce and industry. सबने मिलकर क्या बनाया? Quality council of India. तो वो कंपनीज बताएंगी कि क्वालिटी कैसे मेंटेन करनी है, गवर्नमेंट मेंटेन करवाएगी उसके हिसाब से। उन्होंने ही लॉन्च किया है ये मेडिकल डिवाइसेस के लिए, Indian certification of medical devices plus scheme. यहाँ पे एक आपको ट्रिकी चीज़ बताऊँ, क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के जो चेयरमैन की अपॉइंटमेंट होती है वो प्राइम मिनिस्टर करते हैं, so that becomes very important. तो काम क्या होता है क्यूसीआई का, क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया का? क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया का काम ये है कि पूरे नेशनल लेवल पे एक्रेडिटेशन मतलब कि सर्टिफिकेशन देना इंडस्ट्रीज की चीज़ों को कैसे चलाना है, और कंट्री में एक नेशनल क्वालिटी कैंपेन चलानी है ना, ख़राब क्वालिटी की चीज़ें ना चले, इसके लिए क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया काम करता है। चेयरमैन की अपॉइंटमेंट प्राइम मिनिस्टर करते हैं, बिल्कुल याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट छोटी सी न्यूज़ क्या है, बहुत छोटी तो नहीं है बट इतना जान लीजिए, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने जितने भी साउथ ईस्ट एशिया के कंट्री हैं सबको बोला है कि आप जल्दी से जल्दी प्लीज़ अपना पब्लिक हेल्थ और सोशल मेजर बढ़ाइए, ताकि कोविड का अगर कोई नया वाला वेब आ जाए तो फिर आप परेशान ना हो जाए, उसमें कोई और सर्ज हो जाए तो आप परेशान ना हो जाए, तो जल्दी जल्दी एक्शन लीजिए प्लीज़।
डब्ल्यू एच ओ होता क्या है? देखिए डब्ल्यू एच ओ जो है यूनाइटेड नेशन का एक स्पेशलाइज एजेंसी है। स्पेशलाइज एजेंसी क्योंकि एक टेक्निकल एजेंसी है। डब्ल्यू एच ओ हेल्थ का काम देखता है, मेडिसिन का, मेडिकल का काम देखता है। और ये बना था 1948 में, राइट। जिस दिन ये बना था सेवेंथ अप्रैल 1948 को, तो बड़ी चीज़ है डब्ल्यू हेल्थ, डब्ल्यू एच ओ। तो उसी दिन को हम लोग वर्ल्ड हेल्थ डे भी मनाते हैं। और इसका हेडक्वार्टर यूएन में नहीं है, मतलब यूएस में नहीं है, जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। ठंड लगेगी कहाँ जाना है? स्विट्जरलैंड जाना है। सॉरी, गर्मी लगेगी कहाँ जाना है? स्विट्जरलैंड जाना है। और हेडक्वार्टर कहाँ बनाना है? डब्ल्यू एच ओ का स्विट्जरलैंड जिनेवा में बनाना है। मस्त रिसोर्ट वगैरह में रहेंगे, मज़े करेंगे। और इसका काम यही होता है हेल्थ प्रमोट करना, वर्ल्ड को जो क्लीनलीनेस कैंपेन से लेकर मेडिसिन कैंपेन सब बहुत कुछ करती है डब्ल्यू एच ओ। तो डब्ल्यू एच ओ के दो बॉडी आपको जानने की जरूरत है, और उसमें खास करके ये वाला बिल्कुल मत भूलिएगा, इनफैक्ट UPPSC के लिए, क्योंकि कई बार इसकी मीटिंग से जो वर्ल्ड हेल्थ असेंबली होती है उसे कई बार बड़ी बड़ी चीज़ें निकलती हैं, और वर्ल्ड हेल्थ असेंबली का रिसेंट हम लोग याद भी रखते हैं कि कहाँ पे होता है, ये तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। जो डिसीजन मेकिंग बॉडी है कि डिसीजन लिया जाए कि क्या करना है, जो डिसीजन मेकिंग बॉडी है कि क्या करना है, वो वर्ल्ड हेल्थ असेंबली करती है। ये डब्ल्यू एच ओ की डिसीजन मेकिंग बॉडी है ना। तो ऑर्गेनाइजेशन कैसे चलेगा, उसकी पॉलिसी क्या होगी, उसका डायरेक्टर जनरल कौन, डायरेक्टर जनरल भी यही अपॉइंट करती है, फाइनेंशियल पॉलिटिक्स कैसे, पॉलिसीज कैसे चलेंगी, बजट कितना होगा हर प्रोग्राम पे, ये सब कुछ डिसीजन वर्ल्ड हेल्थ असेंबली लेता है। और इसकी भी मीटिंग जो होती है एनुअली जिनेवा स्विट्जरलैंड में होती है। लेकिन वर्ल्ड हेल्थ असेंबली से क्या क्या निकल के आते कन्वेंशन वगैरह, वो कभी कभी याद करने होते हैं। तो ये तो पॉलिसी बनाएगी, है ना, क्या पॉलिसी होगी, कितना खर्च देंगे, क्या क्या करना है, एक्शन लेंगे, डिसीजन मेकिंग बॉडी है। लेकिन उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए कौन होगा? इम्प्लीमेंट कौन करता है? एग्जीक्यूटिव करता है। तो दूसरी बॉडी क्या है? एग्जीक्यूटिव बोर्ड। वो जो यहाँ से डिसीजन निकल कर आए ना वर्ल्ड हेल्थ असेंबली को, उसको इम्प्लीमेंट करेगा executive board, the executive board, जो भी पॉलिसीज आएंगी हेल्थ असेंबलीज के। फंडिंग कहाँ से आती है डब्ल्यू एच ओ की, आप देख लीजिएगा। एक तो असेस्ड कॉन्ट्रीब्यूशन है, मतलब कि असेस्ट मतलब असेसमेंट कर लेना कि कहाँ से कितना आ रहा है। जो भी कंट्रीज इसके मेंबर बनती हैं तो वो वहाँ पे पे करती हैं। वॉलेंट्री कंट्रीब्यूशन, मेंबर स्टेट जो है अपने हिसाब से, एक तो असेस्ड है कि आपने मेंबरशिप ली तो आपका असेसमेंट करके वहाँ से आपसे पैसा ले लेंगे। बाकी उसके अलावा वॉलेंट्री कंट्रीब्यूशन है, राइट, और फ्रॉम अदर पार्टनर्स जो कि मेंबर नहीं बने, अगर वो भी देना चाहे तो वॉलेंट्री कंट्रीब्यूशन कर लें। बाकी ये क्या है, core voluntary contributions, fully unconditional flexible fund, meaning W H O has full discretion on how to use this funds. Fund should be use to fund the programs work of the organisation. जो कोर वाला वॉलेंट्री कंट्रीब्यूशन एक बनाया गया यहाँ पे C V C, core voluntary contribution, वहाँ पे कितना खर्च करना है, कितना खर्च नहीं करना है, कहाँ खर्च करना है, ये पूरा डब्ल्यू एच ओ डिटरमाइन करता है कि सी वी सी, सी वी सी मतलब आपका विजिलेंस नहीं है, ओके, कोर वॉलेंट्री कंट्रीब्यूशन।
नेक्स्ट छोटी सी न्यूज़ है ग्रीन हाइड्रोजन। आप खुद सोचिए ग्रीन लगा हुआ मतलब क्या होगा, सी ओ टू का एमिशन नहीं होगा तभी होगा। अब देखिए आपको पता है कि फ्यूल इंडस्ट्री के लिए, ब्लेंडिंग के लिए तरह तरह की बात हो रही है कि हाइड्रोजन फ्यूल लाया जाए ना, ब्लेंडिंग तो मत, ब्लेंडिंग में भी बात चल रही है शायद, तो हाइड्रोजन फ्यूल आ जाएगा तो क्रांति हो जाएगी। क्यों? एच टू ओ में हाइड्रोजन है यार, अब पानी इतना ज़्यादा है, वो तो समुद्र का पानी भी है, कम से कम फ्रेश वाटर की क्या ज़रूरत है। तो हाइड्रोजन अगर निकल गया, और हाइड्रोजन की कैपेसिटी आप जानते हैं फ्यूलिंग में कितनी है, बहुत पावरफुल फ्यूल है ये हाइड्रोजन, है ना, जला जला के जो है ये धुआं धुआं कर देगा, तो धुआं नहीं करेगा सॉरी। तो हाइड्रोजन जो है बड़ी अच्छी चीज़ है, राइट। लेकिन हाइड्रोजन बनाना एच टू ओ से, पानी से बनाना, ये बहुत बड़ा इश्यू है, इतना आसान नहीं है। लेकिन वर्ल्ड में कोशिश तो की जा रही है। इंडिया सेट टू ऑर्गेनाइज, तो इंडिया बोला कि हम जो है हाइड्रोजन बनाने के लिए दो दिन का समिट बनाएंगे, यहाँ पे जो है हम लोग जो है तरह तरह की बातें करेंगे और बोलेंगे कि एंशिएंट इंडिया में तो हाइड्रोजन ऐसे हवा में हम लोग बना देते थे, पानी जो बारिश होती थी तो हम लोग जो है तीर मारते थे और बादल से जो नीचे गिरता था पानी ना, तो ऑक्सीजन अलग हो जाता था और हाइड्रोजन अलग हो जाता था। ऑक्सीजन को हम लोग जो है सांस में ले लेते थे और हाइड्रोजन से हम लोग फ्यूल बना लेते थे। तो इंडिया इस पे दो दिन का समिट बना रहा है कि ग्रीन हाइड्रोजन इनिशिएटिव कैसे करेंगे। वही जो निकलेगा ना एच टू ओ से, उसी को ग्रीन हाइड्रोजन बोलेंगे। और इसमें ब्रिक्स नेशन को बुलाया इंडिया ने, बहुत डेवलप्ड वाले को नहीं, एडवांस वाले को नहीं, Brazil, Russia, India, China, South Africa, इनको बुलाया है ताकि जो है अपने लेवल की बातें करेंगे। और ये twenty second June two thousand twenty one को होगा, बड़ी खुशी की बात। और इसको कौन ऑर्गेनाइज कर रहा है? National thermal power corporation, N T P C, आपको पता है एक महारत्न कंपनी है मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंदर। एन टी पी सी बहुत अच्छी कंपनी है। द समिट जो है उसमें सारे जो है कि क्या टेक्नोलॉजिकल इश्यूज हैं, क्या एफिशिएंसी ब्रिंग करें, फाइनेंशियल वायबिलिटी है कि नहीं, कहीं पानी को तोड़ने में इतना खर्चा ना हो जाए कि जो है पाँच ट्रक के बराबर कीमत आ जाए, तो फिर क्या ही फ्यूल की बात होगी। तो यहीं पे ग्रीन हाइड्रोजन ऐसे तो मैंने आपको ऑलरेडी समझा दिया कि जब आप पानी का इलेक्ट्रोलाइसिस करेंगे ना, एच टू ओ का इलेक्ट्रोलाइसिस मतलब डाइपोल बना के उसको तोड़ देना, इलेक्ट्रिकल पावर चला के तोड़ देना, तो इलेक्ट्रोलाइसिस, इलेक्ट्रोलाइसिस करेंगे। लेकिन इलेक्ट्रोलाइसिस के लिए भी एनर्जी लगेगी, वो आपको रिन्यूएबल एनर्जी लगानी है पानी को तोड़ने के लिए। अगर आप रिन्यूएबल एनर्जी लगा के पानी को तोड़ते हैं, उसकी लाइसिस करते हैं, इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं, तो ईंधन के रूप में भी रिन्यूएबल एनर्जी लग रहा है, तो वहाँ भी सी ओ टू नहीं, और एच टू ओ तो हाइड्रोजन तो है ही नॉर्मल। तो इससे कहीं भी पूरे प्रोसेस में जो है कार्बन फुटप्रिंट नहीं होगा। कार्बन फुटप्रिंट का मतलब नहीं, ये नहीं होता कि सी ओ टू जो है और इसके जो है आप जो है आलता लगा दें और बोले कि ये देखो कार्बन का फुटप्रिंट बन गया। नो नो, मतलब कि पृथ्वी पर अपनी जो है सी ओ टू की मात्रा ना बढ़े, सी ओ टू की मात्रा बढ़ेगी तो बोलेंगे कार्बन फुटप्रिंट है। समझ गए? This gives hydrogen the edge over the fuels to unlock various avenues of green uses. अगर ऐसा कर लिया आपने तो मज़ा ही आ जाएगा और जो है आपको बढ़िया वाला एज मिलेगा।
नेक्स्ट क्या है, छोटी सी न्यूज़ है, ये कछुए की न्यूज़ है। टर्टल, एक होता है टर्टल, एक होता है टॉर्टॉइज। टॉर्टॉइज जो होता है आपके ज़मीन वगैरह पे होता है, दलदली एरिया में, टर्टल आपके पानी में होता है। निलोसिना निग्रिकेंस, ये एक rare fresh water black soft shell turtle है वगैरह, इतना डिस्क्रिप्शन की जरूरत नहीं है। एक टर्टल है जो एक मंदिर के अराउंड है और उस मंदिर को भी पढ़ लेंगे और टर्टल, टर्टल के बारे में पढ़ लेंगे। असम में एक टेम्पल है, ये पाल एम्पायर के टाइम पर बना था सिक्स्थ सेंचुरी एडी में, उसका नाम है हयाग्रीवा माधव टेम्पल, है ना। हयाग्रीवा माधव टेम्पल असम जो है, उसने बोला कि हमें इस टर्टल को बता, बचाना है। तो इसके लिए उन्होंने दो ग्रीन एनजीओ, मतलब एनवायरनमेंट के लिए काम करने वाले दो एनजीओ के साथ अपना जो है एमओयू किया है। साथ ही साथ असम का जो state zoo cum botanical garden institute वगैरह है उसके साथ किया है। और कामरूप में चूंकि इसको कंजर्व करना है गुवाहाटी में, है ना, और गुवाहाटी मतलब कामरूप, तो कामरूप डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिलके जो है इसका लॉन्ग टर्म, आ, कैसे कंजर्वेशन किया जाए इसके लिए एमओयू साइन किया। किसने किया है साइन? हयाग्रीवा माधव टेम्पल ने कुछ ग्रीन एनजीओ के साथ, साथ ही साथ Assam state zoo cum botanical garden के साथ, और साथ ही साथ वो आपके कामरूप डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ। तो इसकी अगर बात करें तो until sighting along the Brahmaputra drainage in Assam, drainage मतलब नाले की बात नहीं हो रही, ब्रह्मपुत्रा का ड्रेनेज बेसिन की बात हो रही है, वहाँ पे पाया गया। The black spotted turtle was thought to be extinct. तो रिसेंटली मिला इसको, तो मान लिया गया था कि वाइल्ड में एक्सटिंक्ट हो चुका है, लेकिन रिसेंटली मिला तो कितनी खुशी की बात है। तो आप ये सोचिए कि वाइल्ड में एक्सटिंक्ट हो तो कहाँ था बचा हुआ भाई, उसी जो हयाग्रीवा माधव टेम्पल है ना, उसी के पॉन्ड में था। और आप जो है भक्ति करने जाते थे, वहाँ पे दाना देते थे तो बेचारा टर्टल आके खाता था। तो कितना प्यार हो गया लोगों को, सोचिए। तो उससे बचाने की ज़रूरत है कि नहीं है, है ना। और कहाँ पे पॉन्ड्स, आपके पॉन्ड्स में नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में और बांग्लादेश वगैरह के टेम्पल वगैरह के पॉन्ड में खाली बचा हुआ था। लेकिन अभी अभी इसको जो है ब्रह्मपुत्र ड्रेनेज बेसिन में देखा गया आसाम में। तो खुद ही सोचिए कि आईयूसीएन के स्टेटस क्या होगी। क्रिटिकली एंडेंजर्ड है बेचारा, 2021 में इसको मिला है, अब 2021 का अपडेटेड इन्फॉर्मेशन है। अच्छा देखिए गलती क्या है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में फिर भी इसको जो है कोई प्रोटेक्शन अभी तक प्रोवाइड नहीं कराया गया, तो लोग मार दे रहे हैं, उसका मीट खा जा रहे हैं, उसका कार्टिलेज निकाल ले रहे हैं, कार्टिलेज को जो इंटरनेशनल ट्रेड में डाल दे रहे हैं। तो प्रोटेक्शन देने की ज़रूरत है ना, तो बेचारे एमओयू कर रहे हैं, क्या करें। तो यहीं से देख लीजिए हयाग्रीवा माधव टेम्पल क्या है, ऐसा दिखता है। और न्यूज़ में इसीलिए है क्योंकि इसने एमओयू साइन किया है एनजीओ के साथ और Assam botanical zoological garden Kamrup district administration के साथ। एक छोटी सी पहाड़ी है गुवाहाटी के पास ही, मोनीकुट हिल तीस किलोमीटर दूर है ना, वहाँ पे टेम्पल सिचुएटेड है। और इसको बनाया था सिक्स सेंचुरी एडी में एक राजा थे पाल डायनेस्टी के, उन्होंने। तो पाल डायनेस्टी के बारे में यहाँ नहीं पढ़ाऊंगा मैं। The present day temple structure was constructed by king Raghudev Narayan. क्या वो बीच में डिमोलिश हो गया था कुछ आर्मी वगैरह का, आप समझ ही रहो कहाँ से डिमोलिश हुआ होगा। तो 1583 में उसको जो है उन्होंने रिसरेक्ट किया था। आपको याद रखना है क्या? नहीं, इतना याद रख लीजिए काफ़ी है। और याद रखिएगा कि चूँकि ये हिंदू टेम्पल है तो हिंदुओं का बिलव्ड हो गया, साथ ही साथ कुछ बुद्धिस्ट लोग हैं जिनका मानना है कि बुद्ध भगवान ने यहाँ पे निर्वाण की प्राप्ति की थी। तो अपने अपने जो है अजम्पशन के कारण हिंदूज का भी पिलग्रिमेज साइट हो गया, बुद्धिस्ट का भी हो गया और कछुआ का भी हो गया। नेक्स्ट, आशीर्वाद स्कीम। आशीर्वाद स्कीम हालांकि उड़ीसा गवर्नमेंट की है, लेकिन इंपॉर्टेंट क्यों हो रही है कि कोविड के दौरान कई बच्चों ने जो है अपने दोनों पेरेंट लूज़ कर दिए, किसी ने एक लूज़ कर दिए, है ना, या किसी ने ऐसे पेरेंट लूज़ कर दिया जो कि अर्निंग थे। तो ऐसी कंडीशन में उड़ीसा गवर्नमेंट ऐसे लोगों को जो है पच्चीस सौ रुपया जो है दे रही है एवरी मंथ। और आपको पता कॉरिडोर भी अपने जो है नए इनिशिएटिव में अगर हम जो फुल ईयर का लॉन्च करें तो जिन लोगों ने भी दोनों अपने पेरेंट्स खोए हैं तो we are giving them free coaching. इसके अलावा फिजिकली डिसेबल्ड को तो दे ही रहे हैं, बस वो लॉन्च हो जाए सही से। नेक्स्ट ये है M H sixty R multi role helicopter. ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि इंडिया इसको लेने वाली, कहाँ से लेने वाले? यूनाइटेड स्टेट से लेने वाली है। और उसी के लिए एट, ये नेवी लेगी, ओके, एयरफोर्स नहीं लेगी। एम एच आपको पता है ना, नेवी का मतलब नहीं होता कि खाली पानी के जहाज़ चलाना है। नेवी के पास भी अपने जो है एयरफोर्स की चीज़ें होती हैं, राइट। एयरफोर्स अलग से भी है, नेवी का भी अपने अपने विमान वगैरह होता है, इनफैक्ट आर्मी का भी होता है। तो M H sixty R multi role helicopter क्या है? ट्रांसपोर्ट वगैरह में करते हैं काम, मल्टी रोल हैं और भी कई फंक्शन करेंगे। तो ये यूएस में बनता है, ये यूएस की एक कंपनी है ना लॉकहीड मार्टिन, वो बनाती होगी मेरे हिसाब से। हाँ, लॉकहीड मार्टिन ने बनाया। इंडिया उसकी प्रोक्योरमेंट करने वाला है M H sixty R helicopter की। तो एटीन नेवी के लोगों को भेजा, तो आपके घर से भी कोई गया है क्या वहाँ पे ट्रेनिंग के लिए? बताइएगा ज़रा कमेंट सेक्शन में। तो ये हेलीकॉप्टर जो है वर्ल्ड के मोस्ट एडवांस्ड मैरीटाइम हेलीकॉप्टर माना जाता है ना। मैरीटाइम का मतलब मैरिज नहीं होता, मरीन से बना, ओके। मैरीटाइम मतलब तो समुंदर का टाइम है ना। वो अलग बात है कि जो मैरिज के बाद भी जो है मालदीव्स वगैरह लोग जाते हैं पैसे वाले, तो वहाँ भी मैरीटाइम ही होता है। तो मैरिज के बाद भी आप मैरीटाइम जो है अच्छा मतलब आपको ओहदा मिल सकता है, बस उसके लिए कोई एग्ज़ाम पास करने की ज़रूरत नहीं है। तो नेवी की कैपेबिलिटी वगैरह बढ़ जाएगी तो मज़ा ही आ जाएगा वगैरह, ठीक है। अब ये जो स्कीम आई है बाई ग्लोबल कैटेगरी इंडिया की, उसके तहत इंडिया वहाँ से खरीद रहा है। तो ये क्या है बाई ग्लोबल? देखिए कुछ नहीं है, लेना है बाहर से तो तरह तरह के बहाने करने। तो इसमें क्या करना है, बाई ग्लोबल और साथ में क्या लगा दिया, buy global manufacture in India. ये डिफेंस प्रोक्योरमेंट पॉलिसी आती है ना बार बार, तो उसमें 2020 का जो डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर आया था डीपीपी, तो उसमें ये मेंशन किया गया था कि हम लोग एक स्कीम लेकर आए buy global manufacture in India, बाहर से खरीदो बनाओ इंडिया में। तो उसमें करना क्या है, फिफ्टी परसेंट जो है कंटेंट उसका इंडिजिनस कंटेंट होगा। जैसे हमारा ये ये, ये पूरा जो स्लाइड वगैरह पीपीटी बना हुआ है, इसमें बहुत इधर उधर से चीज़ें ली गई हैं, लेकिन फिफ्टी परसेंट कंटेंट जो हमने इंश्योर किया है कि हमारा ग्लोबल मैन्युफैक्चर इन कॉरिडोर है। तो on cost basis of total contract value, तो जितना भी कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू होगा उसका पचास परसेंट जो है इंडिजिनस कंटेंट होगा। इंडिजिनस मतलब इंडिया नहीं होता, इंडिजिनस मतलब म्यांमार का भी इंडिजिनस हो सकता है, इंडिजिनस मतलब लोकल होता उस कंट्री का। Only the minimum necessary will be bought from abroad, जो बाहर से जो ऊपर ऊपर का सामान ले लेंगे और बाकी जो बैलेंस क्वांटिटी जो है इंडिया में मैन्युफैक्चर होगी, बस हो गया। इसके अलावा this would be in preference to the buy global category as manufacturing will happen in India and jobs will be created in the country. तो बाय बाई ग्लोबल कैटेगरी में तो सब कुछ बाहर से आ रहा है, राइट, सब कुछ बाहर से आ रहा है, चाइनीज़ गुड़िया। लेकिन एक काम करें, अगर चाइनीज़ गुड़िया बाहर से लेकर आए, है ना, और उसका जो है पूरा हेयर वगैरह का पूरा जो कॉन्सेप्ट है यहाँ करें, बाकी साड़ी सलवार जो भी उसको पहनाना मॉडर्न कपड़े वो इंडिया में बने, तो वो क्या हो जाएगा, buy global manufacture in India. अगर फिफ्टी परसेंट से ऊपर का काम यहाँ करें और पूरा का पूरा जो है उसका जो है चाइनीज़ कपड़ा वगैरह पहन के बाहर से यहाँ, तो क्या हो जाएगा, बाई ग्लोबल कैटेगरी। लेकिन जैसे ही गुड़िया को यहाँ पे कपड़े वगैरह उसके बनाया जाएगा तो इंडिया में जॉब क्रिएट होगी, तो हमें मज़ा आ जाएगा। इसीलिए ऐसी पॉलिसी लाई जाती है, समझ गए आप। इसके साथ ही जो है ये ख़त्म हो गया। अब आपको PDF कहाँ मिलेगी, टेलीग्राम पे सर्च करिएगा, एट द रेट मत लगेगा, ऐसे लिखिएगा A B H I N A W W, क्यों? क्योंकि एरर है। abhinaw singh ऑफिशियल, ऑफिशियल क्यों? क्योंकि कुछ लोगों ने पायरेसी करके मेरे नाम पे ऐसे बना दिया था तो लगाना पड़ा। तो abhinaw singh ऑफिशियल सर्च करिए और वहाँ से इसको डाउनलोड कर लीजिए। Thank you so much, मिलते हैं कल लगभग इसी टाइम में। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Tata, bye bye, take care.